हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये European T ten cricket championship group F का जो ये नौवां मैच लग्जमबर्ग वर्सेस पुर्तगाल की टीम के बीच में खेला जाएगा। इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको यहाँ पे सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच तेरह अक्टूबर रात दस बजे से कर्टमा ओवल कर्टमा स्पेन में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें तो टी टेन का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छा विकेट रहता है और यहाँ पे जो विकेट मिलते हैं वो पेसर्स को ज़्यादा मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग यहाँ पे अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं पहले लग्जमबर्ग की टीम के बारे में। तो दोस्तों लग्जमबर्ग की टीम ने इस सीरीज में अभी तक दो मैच खेले हैं, जिसमें से दोनों के दोनों ये मैच दोनों के दोनों ये टीम मैच हार के आ रही है। इनका अभी तीसरा मैच चल भी रहा है, जिस टाइम मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस टाइम इनका एक मैच और और चल रहा है, तो आप लोग उस पर भी फोकस कर सकते हैं कौन सा प्लेयर कैसा परफॉर्म कर रहा है, तो आप लोग उसको भी यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं तो पहले दोस्तों लग्जमबर्ग के आप लोग यहाँ पे जो इन्होंने दो मैच खेले उसका आप लोग यहाँ पे स्कोर कार्ड भी देख सकते हैं, उन्होंने किस तरह से स्कोर बनाया है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग लग्जमबर्ग की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में बात करते हैं, तो आप लोग वीडियो को यहाँ पे बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ से दोस्तों तिमोथी बकेर आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। इनका देखोगे नौ मैच में 143 रन से 16 का इनका एवरेज रहा है टी टेन में। हालांकि ओपनिंग पर आ रहे हैं तो ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे। फर्स्ट में चौंतीस बनाए, लास्ट में जीरो पर गए। अमित हलबवी का देखेंगे ओवरऑल चौदह का एवरेज है, जो इस सीरीज में दो मैच खेले दोनों में लगभग फ्लॉप रहे और उतने अच्छे प्लेयर भी नहीं है। हालांकि ये इनका जो रिकॉर्ड है ये टी टी ट्वेंटी का है, टी टेन में ये पहली बार ही खेल रहे हैं। शिवकरण गिल की दोस्तों देखेंगे बीस मैच तीन सौ नब्बे रन तेईस का एवरेज प्लस बीस मैच की बीस मैच में उन्नीस ओवर की बॉलिंग नौ विकेट। तो बॉलिंग पार्ट टाइम ही कराते हैं और इस सीरीज में भी बॉलिंग नहीं कराई है। आप लोग इनका दोनों मैच का यहाँ पे स्कोर देख के चल सकते हैं। विक्रम विजय की दोस्तों बात करें नौ मैच एक सौ तैंतालीस रन अट्ठाईस का एवरेज प्लस नौ मैच में तीन ओवर की बॉलिंग जीरो विकेट। तो बॉलिंग इन्होंने भी उतनी ज़्यादा नहीं कराई है, पर इस सीरीज में उन्होंने ठीक ठाक बॉलिंग कराई है। हालांकि दोनों मैच में कुछ खास नहीं कर पाए, फिर भी दो मैच में तीन ओवर की बॉलिंग कराई है, तो ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि टू डाउन पे आपको बैटिंग दे रहे हैं प्लस बॉलिंग भी करा रहे हैं, तो इनको आप लोग ट्राई कर सकते हो। जूस्ट मेस की दोस्तों बात करें, विकेट कीपर बल्लेबाज है अपनी टीम के। इनका अगर आप देखोगे दो मैच में यहाँ पे इन्होंने खेले हैं टी टेन के, जिसमें फर्स्ट में ग्यारह बनाई, लास्ट में इकतालीस बनाए और ओवरऑल इनका अगर आप टी ट्वेंटी में देखोगे तो तेईस का एवरेज है, टी टेन ये पहली बार खेल रहे हैं। थॉमस मार्टिन का देखोगे बारह मैच टी टेन के खेले, एक सौ उनतीस रन, सोलह का एवरेज, ग्यारह ओवर की बॉलिंग, पाँच विकेट। तो इनका भी लगभग एवरेज रिकॉर्ड है। हालांकि अगर टॉप ऑर्डर बल्लेबाजी करते हैं तो आप लोग ट्राई कर सकते हो, बॉलिंग पार्ट टाइम ही कराते हैं, बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद मत करना। जेम्स बर्केर का देखोगे इकतीस मैच चार सौ पैंतीस रन, सत्ताईस का एवरेज। इस सीरीज में एक मैच खेला जिसमें सोलह not out की इनकी पारी रही है। अब यहाँ पे दोस्तों मोहित दीक्षित, इनका इनकी बात करें तो इनका दोस्तों ठीक ठाक रिकॉर्ड है, पर इनको उस तरह से मौका नहीं दिया जा रहा है क्योंकि ये अच्छी खासी हिटिंग भी करते हैं, पर बैटिंग के लिए काफ़ी नीचे इनको भेजा जा सकता है और यहाँ पे सॉरी भेजा जाता है। तो उसके अलावा अगर आप इनका देखोगे रिसेंट में भी तो फर्स्ट मैच में एक ओवर की बॉलिंग कराई, विकेट नहीं मिला। लास्ट में पूरे दो ओवर डाले जिसमें इनको विकेट नहीं मिला। तो दोनों ही मैच में विकेट नहीं मिला, पर लास्ट में ग्यारह not out की इनकी पारी भी रही थी और काफ़ी अच्छी हिटिंग करते हैं, पर मौका इनको मिल नहीं रहा। हालांकि ओवरऑल अपने टीम के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। उसके अलावा दोस्तों मोहम्मद मोहम्मद मिलद, इनका देखोगे ये एक विकेट टेकिंग बॉलर हैं, छः मैच में छः विकेट टी टेन में ले चुके हैं और इस सीरीज में दो मैच खेले पाँच विकेट और दो दो ओवर की बॉलिंग करा रहे हैं। अमित धींगरा का देखोगे तेरह मैच तेईस ओवर दस विकेट, तो इनका भी अच्छा खासा है। फर्स्ट मैच में पूरे दो ओवर की बॉलिंग कराई, विकेट नहीं मिला। ये भी अपनी टीम के इंपॉर्टेंट बॉलर हैं और दो ओवर लगभग कराते हैं। अंकुश नंदा पच्चीस मैच बहत्तर ओवर चौबीस विकेट, ये इनका टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है। टी टेन में यहाँ पे जो अभी दो मैच खेले, फर्स्ट में एक ओवर कराया, विकेट नहीं मिला, लास्ट में दो ओवर की बॉलिंग कराई, एक विकेट भी निकाला। तो इस तरह से इनका रहा है। अब यहाँ पे दोस्तों जो इनके बेंच पर प्लेयर बैठे हुए हैं आप लोग उनका भी यहाँ पे देख सकते हो। बाकी अगर इनमें से कोई खेलेगा तो वो टॉस के बाद मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, यानी कि अगर इनमें से कोई भी प्लेयर खेलता है तो उसका स्टार्ट्स मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। बाकी आप लोग यहाँ पे चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं पुर्तगाल की टीम की। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग पुर्तगाल की टीम टीम की बात करें तो पुर्तगाल की टीम ने अभी तक तीन मैच खेले हैं सीरीज में, जिसमें से दो जीते हैं, एक हारे हैं। और पुर्तगाल की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहने वाली है और इस मैच में भी मेरे हिसाब से यहाँ पे पुर्तगाल की टीम ही जीतने वाली है। अब आप लोग इनका स्कोर भी देख सकते हो, उन्होंने किस तरह से यहाँ पे स्कोर बनाया। तो फर्स्ट मैच में एक सौ तैंतीस बनाए चार विकेट के नुकसान पे, उसके बाद यहाँ पे एक सौ पाँच बनाए सात विकेट के नुकसान पे, और यहाँ पे इकहत्तर बनाए नौ दशमलव चार ओवर में इस स्कोर को चेस किया था। तो इस तरह से इनका स्कोर रहा है, आप यहाँ पे देख के चल सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इनके प्लेयर्स की बात करें तो कुलदीप घोलिया आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, प्लस विकेट कीपिंग भी अपनी टीम से यही कर रहे हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। रिसेंट देखोगे तिरसठ तीन दस इस तरह का रहा है और ओवरऑल भी बाईस का एवरेज है, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। सुमन घिमरे दोस्तों ओपनिंग पर आ रहे हैं, छब्बीस का एवरेज रखते हैं। हालांकि इस सीरीज में तीन मैच खेले, तीनों में फ्लॉप रहे हैं, पर दोस्तों ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर और पार्ट टाइम ये बॉलिंग भी कराते हैं। अजहर अडानी का देखोगे ये भी फ्लॉप रहे और ये भी अपनी टीम के इंपॉर्टेंट है, बाईस का एवरेज है, काफ़ी अच्छे हिटर है, वन डाउन पे बल्लेबाजी करने आ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सुमन घिमरे और अजहर अडानी ये कभी भी बड़ा स्कोर कर सकते हैं। इनमें से अगर आप लोग चाहो तो जिसको भी चाहो आप लोग अपनी स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। अमनदीप सिंह का देखोगे इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट मैच में आठ कराए, सॉरी आठ रन बनाए, सेकंड में बारह बनाए, लास्ट मैच में दोस्तों पूरी दो ओवर की बॉलिंग भी कराई जिसमें एक विकेट भी निकाला था इन्होंने। तो अगर इनकी टीम सेम प्लेइंग इलेवन के साथ खेलती है, यानी कि एक्स्ट्रा बॉलर नहीं खिलाती है, तो उस केस में अमनदीप सिंह फिर से बॉलिंग कराएंगे और उस केस में ये फिर ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। नजम सज्जाद का देखोगे, इनका ओवरऑल देखोगे काफ़ी अच्छा यहाँ पे रिकॉर्ड है, 25 का एवरेज है, उन्यासी मैच में 121 ओवर की बॉलिंग, छप्पन विकेट और इस सीरीज में भी लगातार बॉलिंग करा रहे हैं और लास्ट मैच में 16 रन भी बनाए थे, चार विकेट भी निकाले, काफ़ी अच्छा किया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मस्ट पिक रहेंगे। मिगुल मचाडो का देखोगे जीएल में ट्राई कर लेना, इनको उतना ज़्यादा मौका मिल नहीं रहा है, बैटिंग करने काफ़ी नीचे आ रहे हैं और बॉलिंग भी उतनी कुछ खास कराई नहीं है, तो जीएल की पिक रहने वाले हैं ये। उसके अलावा दोस्तों राणा सरवर लास्ट मैच के लिए एक ओवर की बॉलिंग मिली जिसमें दो विकेट लेके गए, हालांकि बैटिंग करने काफ़ी नीचे आए थे जिसमें पाँच रन उन्होंने किए थे, पर ओवरऑल ठीक ठाक प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो। जुआन हेनरी का देखोगे छः मैच में सतहत्तर रन से छः विकेट इनके ओडीडी में और इस सीरीज में देखोगे तो फर्स्ट मैच में जीरो विकेट एक ओवर, उसके बाद सेकंड मैच में जीरो विकेट एक दशमलव तीन ओवर और लास्ट में यहाँ पे एक ओवर, तो तीनों ही मैच में विकेट लेस रहे और लगभग एक एक ओवर की बॉलिंग मिली है। सैयद मैसिम दोस्तों इंपॉर्टेंट है, लगभग हर मैच में दो ओवर यहाँ पे करा रहे, लास्ट मैच में एक ओवर मिला पर फिर भी विकेट लेके जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा दोस्तों इनके अलावा दोस्तों पे जुनेद खान, ये भी मस्ट पिक हैं, दो दो ओवर कराए और तीन मैच में सात विकेट अभी तक निकाल चुके हैं, काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी भी करते हैं और इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, इनको लेके चलना। अब्दुल समाद दोस्तों लास्ट मैच खेले, अगर आप इनका देखोगे तो बॉल ना इनको बॉलिंग मिली ना बैटिंग मिली, पर ओवरऑल ये बॉलर ही हैं, पर इनको बॉलिंग नहीं दी गई। पर दोस्तों इनका अगर आप ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे तो तेरह मैच में चौबीस ओवर की बॉलिंग है, दस विकेट, यानी कि अपने टीम के इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, पर लास्ट मैच में इनको फिर भी बॉलिंग नहीं मिली। पर इस मैच में दोस्तों ये ट्रम्प बन सकते हैं क्योंकि लोग इनको नहीं लेंगे, पर आप लोग इनको लेके जा सकते हो और ये कभी भी बॉलिंग करा सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों जो इनके बेंच पर बैठे हुए हैं आप लोग उनका भी यहाँ पे स्टार्ट्स देख सकते हो। अगर यहाँ पे स्टोमन अगर ये खेल जाते हैं तो काफ़ी अच्छा इन्होंने किया है, ओवरऑल भी काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। और इस सीरीज में देखोगे तो फर्स्ट मैच में बाईस not out zero wicket दो ओवर, सेकंड मैच में तैंतालीस प्लस जीरो विकेट एक ओवर, तो इस तरह से इनका इस सीरीज में रहा और ओवरऑल काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, खेलते हैं, इंपॉर्टेंट है। एम डी सिराज निपो दोस्तों इनको उतना मौका नहीं मिला है, दो मैच खेले थे जिसमें एक एक ओवर की बॉलिंग मिली, हालांकि ये भी अपने टीम के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, अभी तक हालांकि कुछ नहीं किया है पर फिर भी ओवरऑल इंपॉर्टेंट है, खेलते हैं तो ट्राई आप लोग कर सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की बनाई है, पर उससे पहले अगर अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी, तो जुड़ जाना, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने विकेट कीपिंग में घोलिया को लिया, मस्ट पिक रहेंगे, विकेट कीपिंग करना है, प्लस काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, तो मैं यहाँ पे इनको ही लेके चलूँगा। जे मेस की दोस्तों बात करें, एक ठीक ठाक प्लेयर है, आप लोग इनको फर्स्ट इनिंग में ट्राई कर सकते हो। अगर लग्जमबर्ग की टीम पहले बैटिंग करे उस केस में आप लोग इनको भी लेके चल सकते हो। बाकी यहाँ पे ग्रीन शील्ड का दोस्तों रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, पर मेरे हिसाब से ये नहीं खेलेंगे क्योंकि स्क्वाड में ही नहीं है, पर यहाँ पे पता नहीं क्यों इनको ऐड किया गया। तो फिलहाल के दोस्तों मैंने यहाँ पे घोलिया को लिया, यही मस्ट पिक है। अब यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मैंने एन सज्जाद को लिया है, आपको लगभग टू सॉरी थ्री डाउन पर बैटिंग करते हुए देखेंगे, प्लस दो ओवर की बॉलिंग दे रहे हैं और लास्ट मैच में चार विकेट लेके आए, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, मैं यहाँ पे इनको लेके चलूँगा। टी बरकर की दोस्तों बात करें तो ये भी ओवरऑल अगर आप देखोगे ठीक ठाक है, क्योंकि ओपनिंग पर भी आ रहे हैं और ठीक ठाक हिटिंग भी कर रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे फिलहाल के लिए इनको भी लिया, हालांकि मैं आफ्टर टॉस इनको ड्रॉप भी कर सकता हूँ। उसके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ पे विजय को लिया जो आपको टू डाउन पर बल्लेबाजी दे रहा है, प्लस एक से दो ओवर की बॉलिंग भी करा रहे हैं, तो इस वजह से मैंने इनको भी लिया है। इनकी जगह अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पे घिमरे या फिर अंडानी, इनमें से आप लोग किसी को भी पिक कर सकते हो, दोनों के काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड हैं। हालांकि इस सीरीज में दोनों फ्लॉप चल रहे हैं, पर मैं भी इनमें से किसी एक को लेके जा सकता हूँ, फिलहाल के लिए मैंने नहीं लिया है। उसके अलावा दोस्तों मचाडो आपके जीएल के पिक रहेंगे, बरकर उतने अच्छे यहाँ पे रहेंगे नहीं, बैटिंग करने काफ़ी नीचे आ रहे हैं, हलबा भी उतने अच्छे नहीं रहेंगे और बाकी यहाँ पे कोई खेल नहीं रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों ये पांच बेस्ट ऑप्शन है स्मॉल लीग के लिए, आप, आप लोग इनमें से जिसको पिक करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे इन तीन बल्लेबाजों को अपनी टीम में पिक किया है। यहाँ पे दोस्तों ऑलराउंडर मैंने छः लिए हैं, यहाँ पे मैंने जे खान को लिया है, दो ओवर देते हैं और काफ़ी बेहतरीन किया है, तीन मैच में सात विकेट लिए हैं। एस मैसम भी इंपॉर्टेंट है, दो ओवर लगभग कराते हैं, हालांकि लास्ट मैच में एक ओवर कराया पर वैसे दो ओवर पूरे कराते हैं, इंपॉर्टेंट है। मिलत दोस्तों फर्स्ट इनिंग में इंपॉर्टेंट रहेंगे, सेकंड इनिंग में इनको ड्रॉप भी हम लोग करके चल सकते हैं, क्योंकि सामने जो टीम है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो हो सकता है यहाँ पे लग्जमबर्ग की टीम अगर पहले बैटिंग करे तो उतना बड़ा स्कोर ना बना पाए और इनको फिर ज़्यादा विकेट ना मिले, तो इस वजह से हम इनको सेकंड इनिंग में ड्रॉप भी कर सकते हैं। करण गिल को भी मैंने यहाँ पे लिया है क्योंकि ठीक ठाक प्लेयर है और पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराते हैं। ए सिंह को अब यहाँ पे लेना इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि दो ओवर लास्ट में इन्होंने दिए थे और टू डाउन पे बल्लेबाजी करने भी आए थे। आर सरवार लास्ट मैच में एक ओवर की बॉलिंग कराई, अच्छी खासी हिटिंग करते हैं और एक ओवर में दो विकेट भी लास्ट मैच में लेके गए, तो मैं यहाँ पे इनको भी फिलहाल के लिए लेके चल रहा हूँ। बाकी यहाँ पे नीचे एम विवेक दीक्षित भी अच्छे ऑप्शन है, पर इनको उस तरह से मौका नहीं मिल रहा है, तो इस वजह से मैं फिलहाल के लिए नहीं ले रहा हूँ। यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मैंने बॉलिंग सेक्शन में समाद को लिया है, हालांकि लास्ट मैच में इनको बॉलिंग नहीं मिली पर फिर भी मैं इन पर रिस्क ले रहा हूँ। आप लोग अगर सेफ जाना चाहो तो समाद की जगह पर आप लोग यहाँ पे नंदा के साथ जा सकते हो, या फिर अगर और कोई खेलता है यहाँ पे तो उसको आप लोग यहाँ पे लेके चल सकते हो। वैसे मेरे हिसाब से यहाँ पे समाद मुझे थोड़े से बेस्ट लग रहे हैं, अगर बॉलिंग करा गए तो काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं और इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो मैंने फिलहाल के लिए इनको ही लिया है। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी सज्जाद को दिया है जो कि काफ़ी अच्छी हिटिंग करते हैं और दो ओवर दे रहे हैं, तो कन, दो ओवर कंफर्म करा रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे कैप्टन इनको किया है। वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे ए सिंह को किया है, आप लोग रिवर्स भी कर सकते हो। इनके अलावा जो अदर ऑप्शन है वो यहाँ पे जे खान आपके पास अच्छे ऑप्शन रहेंगे और यहाँ पे एस मैसम, तो इनको भी आप लोग कर सकते हो। तो ये चार बेस्ट ऑप्शन सीवीसी के रहने वाले हैं, आप लोग जिसको करना चाहो। और अगर दोस्तों यहाँ पे पॉर की टीम पहले यहाँ पे बैटिंग करे तो उस केस में आप लोग घोलिया को भी सीवीसी कर सकते हो, क्योंकि विकेट कीपिंग करेंगे और ओपनिंग पर आ रहे हैं और काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। तो ये पांच प्लेयर आपके पास सीवीसी के बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं, आप लोग जिसको करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल के दोस्तों मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको मैं टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए thank you so much दोस्तों।